नमस्कार जोहार, मैं संतोष कुमार मेहता। हमारे साथ आज मौजूद हैं मुरी पूर्वी के नवनिर्वाचित मुखिया कन्हैया लोहरा जी। आइए इनसे जानते हैं कि इनका चुनावी मुद्दा क्या था और जब चुनाव जीते हैं तो विकास के कार्य के लिए अपने पंचायत को किस तरह से आगे बढ़ाते हैं। कन्हैया जी, आपको बहुत बहुत बधाई और हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
आप आपके सभी दर्शकों को सबसे पहले तो मेरा जोहार।
कन्हैया जी, हम जानना चाहेंगे कि मुखिया का चुनाव लड़ने से पहले आप क्या करते थे?
आ, सबसे पहले तो मैं एक स्टूडेंट था। आ, उसके बाद मैं 2015 में वार्ड मेंबर में लड़ा, उस अवधि पर उप मुखिया बना। सात साल तक मैंने अपने पंचायत पे कार्यरत रहा। उसके अनुभव के बाद ही मैंने ये मुखिया इलेक्शन लड़ा।
तो उप मुखिया थे आप 2015 से, तो उप मुखिया से इस बार आप मुखिया में चुनाव लड़े, तो फिर मुखिया में चुनाव लड़ने का ख्याल कैसे आया आपको?
जब मैं उप मुखिया बना तो ग्राम में मैं बहुत घूमा। इससे पहले मैं 2012 से ही आजसू पार्टी से बिलोंग करता हूँ। हमारे सुप्रीमो श्री सुदेश कुमार महतो जी का हमारा हमेशा से यंगस्टर पर बहुत ही हाथ रहा है, हमेशा बढ़ने के लिए बढ़ावा दिए हैं। उसी के आधार पर जब पंचायत इलेक्शन में लड़ना चाहता था तो हमारे आजसू सुप्रीमो ने मुझे बढ़ने का मौका दिया, कहा कि आप उसके लिए आप कर सकते हैं। उसके आधार पर मैं मुख्य इलेक्शन लड़ा। ग्राम के लोगों की समस्या को समझा सात साल तक। मुझे लगा कि लड़ना चाहिए, मुझे एक यंगस्टर होने के नाते मुझे ये चीज़ करना सही लगा। और आज सभी ग्राम पंचायत में जितने भी हम लोग बड़े छोटे यंगस्टर जो भी हैं उन्होंने सपोर्ट किया। आज इसी के बदौलत मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ।
अब तो आप मुखिया बन गए, तो हम जानना चाहेंगे कि मुखिया का कर्तव्य और मुखिया का कार्य क्या होते हैं?
मुखिया एक देखा जाए तो एक पंचायत के जितने भी जितने भी मतलब आपके सोचें कि पंचायत की समस्याएं और साथ ही साथ एक आम आदमी की बातों को सुनना, वो बहुत मायने रखता है एक मुखिया के लिए। मुखिया जो बहुत कोई लड़ते हैं, सोचते हैं कि मुखिया बनना है। ज़रूरी है कि मुखिया बनने के साथ साथ आदमी के भावनाओं को समझना, उनका मान सम्मान करना। इससे पहले दो बार पंचायत इलेक्शन हो चुका है, लेकिन किसी भी मुखिया ने ये चीज़ को समझा नहीं। मेरा मानना है कि एक यंगस्टर होने के नाते मैं इस चीज़ को समझ पाया हूँ। कोशिश करूँगा कि मैं अपने ग्राम के सभी लोगों के जो सोच, जिस सोच में मुझे इतना प्यार आशीर्वाद मिला, उस पर मैं खरा खरा उतर सकूँ।
जैसे कि चुनाव प्रचार के दौरान आप अपने पंचायत के हर एक गांव गए होंगे, तो आपके पंचायत में क्या किन किन समस्याओं का ही है?
सबसे पहली समस्या है हमारे यहाँ पे राशन, और दूसरी है जो सरकार द्वारा आ रहे हैं जो भी लाभुक होते हैं उनको जानना कि पंचायत में कौन सी चीज़ें आई हुई हैं और कैसे उनको हम अपने में।
आपके कार्यकाल के अंत तक शिक्षा के क्षेत्र में आपका क्या योगदान रहेगा?
मैं यहाँ पे आंगनबाड़ी को एक्टिव करना चाहता हूँ। जैसे हमारे सरकारी तौर पर देखा जाए तो आंगनबाड़ी में बच्चे को पढ़ाया जाता है, तो मैं कोशिश करूँगा आंगनबाड़ी के मतलब जितने भी सेविकाएँ हैं उन पर प्रेशर डालने का या जो भी उनको नीड है उस चीज़ को मैं पूरा करूँगा और चाहूँगा कि आंगनबाड़ी से अच्छे अच्छे बच्चे पढ़ के निकले गरीब करके।
जैसे कि आपका क्षेत्र में सरकारी स्कूल से ज़्यादा प्राइवेट स्कूल है, तो क्या कुछ कारण है कि आपके क्षेत्र के जनता सरकारी स्कूल में ना भेज के बच्चे को प्राइवेट स्कूल भेजते हैं, जबकि सरकार हर चीज़ का सुविधा देती है प्राइवेट स्कूल सरकारी स्कूल को, फिर भी जनता सरकारी स्कूल नहीं भेज के प्राइवेट स्कूल भेजते हैं, क्या कुछ कारण है?
बस जागरूक की जागरूक के कारण है, जागरूक ही है जिसको आप बढ़ावा दे सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि पंचायत में जितने भी योजनाएं आती हैं या सरकार द्वारा जो भी लाभ दिया जा सकता है उसको जागरूक करना, आदमी के सामने जाके इम्प्लीमेंट करना, बोलना कि आपका ये करिए आपके लिए सुविधा होगा, ये सब चीज़ को करने के शुरुआती कर सकता हूँ मैं।
नहीं, हमारा जवाब ये क्वेश्चन ये है कि सरकारी स्कूल ना भेज के आपके क्षेत्र में जनता जो प्राइवेट स्कूल अपने बच्चों को भेजते हैं, क्यों? क्या सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है? क्या कुछ कारण है कि प्राइवेट स्कूल में आजकल के गार्जियन जो है पढ़ाने में ध्यान देते हैं बच्चों को, जबकि सरकार सरकारी स्कूल का हर चीज़ का सुविधा उपलब्ध कराती है, फिर भी नहीं भेजते हैं, क्यों?
हमारे पंचायत में सरकारी स्कूल एक ही है और यहाँ पे अमूमन पढ़ाई होती है, पर अभी के जनरेशन के हिसाब से देखा जाए तो अभी सभी कोई प्राइवेटाइजेशन में ज़्यादा फोकस करते हैं, इसी वजह से यहाँ पे थोड़ा सा है।
ध्यान फोकस करते हैं। तो कुछ ऐसा नहीं हो सकता है कि सरकारी स्कूल जिस जिस तरह से सरकारी स्कूल में पढ़ाई हो रही है वो आपको भी जानकारी है, सभी को पता है, तो सरकारी स्कूल के पढ़ाई लेवल ऊपर उठे, कुछ ऐसा है कि मन में आप सोचे हैं क्या कुछ चल रहा है कि कुछ ऐसा किया जाए कि सरकारी स्कूल में भी पढ़ाई लेवल ऊपर हो?
नहीं, हमारे सुप्रीमो श्री सुदेश कुमार महतो जी भी इसके लेकर आगे बढ़े हैं। उन्होंने हमेशा हमें गाइडलाइन किया हुआ है। उन्होंने कहा है कि जैसे भी सरकारी स्कूल है उनको डिजिटल बनाना है, उनका शुरुआत हो चुका है, धीरे धीरे इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। अब देखते हैं कितना जल्दी होता है, लेकिन हमारे सुप्रीमो जिस तरह का आदेश रहता है वो चीज़ हम करते हैं, इस पर हम ज़्यादा बोल नहीं पाएंगे।
अब युवा होने के नाते आपसे हम जानना चाहेंगे कि 1932 खतियान, इसमें आपका क्या राय है?
1932 खतियान यहाँ के लेके ऐसे तो सभी का मानना है कि 1932 खतियान होना चाहिए, लेकिन इतना दूर तक तो मैं पहुंच पाया नहीं हूं और इस चीज़ को मैं समझ नहीं पाया हूं कि किस तरह ये बोल पाऊँ। जो भी हो उसका बहुत ही इम्पोर्टेंट इस पंचायत में माना जाए तो सभी यहाँ शहरी क्षेत्र को रूप में देखते हैं इस पंचायत को, लेकिन अमूमन ये है नहीं। अभी भी अगर आप ग्राम में घूमेंगे तो 80 परसेंट यहाँ पे सभी ग्राम क्षेत्र में आते हैं और यहाँ पे आवास की योजना लाभुक समिति को मिल नहीं पा रहा है। इसको आगे बढ़ाने के लिए मतलब बात करना पड़ेगा अपने से सीनियर से कि किस तरह कर पाएंगे, लेकिन यहाँ आवास का बहुत ज़रूरत है।
जैसे कि आप चुनाव प्रचार में घूमे तो आपको आवास के बारे में भी कोई बोले कि आवास के बारे में?
हाँ, ये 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 बहुत ही बड़ा फैक्ट है कि जहाँ भी हम घूमे हैं वहाँ पे सभी ने यही कहा है कि हमको आवास दिला दीजिए। तो मैंने कहा है, उन्हें आश्वासन दिया है या आप जो बोलें, मैंने कहा है कि मैं अभी कार्यरत नहीं हूँ, मुझे सीखने में थोड़ा समय लगेगा, मेरे से सीनियर है जो वो मुझे बताते रहते हैं, लेकिन मैं पूरा कोशिश करूँगा कि ये चीज़ मैं कर पाऊँ अपने पंचायत के लोगों के लिए।
आप मुखिया होने के नाते आपसे एक्सेप्ट करेंगे कि शिक्षा के क्षेत्र में आपका क्या योगदान रहेगा?
शिक्षा के क्षेत्र में सबसे पहली बात, यहाँ पे सरकारी स्कूलें बहुत कम है मेरे पंचायत में। ए, तो यहाँ पे मैंने माना है कि जैसे कि हमारे पार्टी स्तर से भी जल की पूर्ति, तो जिस तरह पंचायत में वो में ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी योजनाओं को यहाँ पे इम्प्लीमेंट करें, ताकि आदमी को और हमारे ग्राम के जितने भी जनता है उन्हें पता चलना चाहिए कि एक मुखिया का दायित्व क्या है। जितना अच्छा काम करके देंगे उतना पंचायत मेरा आगे बढ़ेगा और उसी से हमें मुझे आशीर्वाद मिलेगी। बस इतना ही बोलना चाहता हूँ।
आपके कार्यकाल के दौरान आप ग्राम सभा को कितना महत्व दीजिएगा?
बहुत, ये बहुत ज़रूरी है। ग्राम सभा होने का मतलब ही है कि आम आदमी को पता चलना कि इस पंचायत में क्या हो रहा है, और इसे जानने के लिए ग्राम सभा करना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है और इसका महत्व बहुत है।
चलिए, आप चुनाव जीते, आपके पंचायत ने आपको भरोसा करके चुनाव जीता है, तो आपके पंचायत की जनता को क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
सबसे पहले तो मैं सबको हाथ जोड़ के प्रणाम करना चाहूँ चाहूँगा कि इतना आशीर्वाद मुझे दिया। मैं पूरा कोशिश करूँगा कि आपके सोच पे, आपके आशीर्वाद पे खरा उतर सकूँ।
चलिए, हमारे चैनल को टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। इम्प्लीमेंट कर सकें तो उसके नाते मुझे लगता है कि यहाँ के लोगों को जागरूक करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैं अपने यंगस्टर को लेके ही बढ़ा था और हमारे पार्टी के सदस्य भी हूँ, तो उनमें मुझे बहुत सपोर्ट मिला, जिसके बदौलत मैं आम आदमी से मिला, उनको समझाया और आगे आने वाले समय में बस यही एम है मेरा, किसी को लेके चलना है।
आपके पंचायत में आने वाले दिन में जितने भी योजनाएं आएंगे, उस योजना को आप अपने पंचायत के जनता तो किस आधार पे या किस फॉर्मेट से पहुंचाइए?
जैसे कि पंचायत इलेक् पंचायत में जिस तरह ग्राम सभा, आम सभा सब होते हैं, तो अमूमन सभी को सीमित ही रखते हैं। जो पंचायत में बस आया उसको फीडबैक पता नहीं चलता क्या हुआ नहीं हुआ। मेरा मानना है कि जिस पंचायत में जो योजना हुआ, जिस टोला में जो होना है, उसको उसी टोला में ग्राम सभा करके पारित करना बहुत ही अच्छा होता है। इससे एक आम आदमी को पता चलता है कि वो क्या होने वाला है इस पंचायत में, जिससे कि लाभुक हो या कोई भी चीज़ सही हो या गलत हो, वो चीज़ आदमी को पता चले, जिससे अच्छा काम बढ़ जाएगा।